नमशकार, सुवाद आप सबीके सिलसिला बजार उका में नहुत साथ एक टोटी और सिलसिला बजार उका में आप सब के लिए आज एक बार फिरसे हाधी रूप कमूरिटी बजार का बिडेट ले कर जानेंगे कि आज सुभागे कारवारी सर्थ में कम्यूनिटी बजार किस हसाब से खुलता हो नजर आ रहा है किस कम्यूनिटी के अंदर कितनी मंदी तेजी देखने को मिल रही है और उस पर एक्सपर्ट की क्या रहा है ये सब जानने की कोशिश करेंगे देख रहे है कि यहाँ पर कैससीड का अक्टूबर वाइदा इकसट सो सतर पर कारूबार करता है नजर आ रहा है 990 का ही लगा चुका है आदे फीजदी की तेजी है रुपाजी देखने कि कैससीड का अक्टूबर वाइदा फिर से 1200 के लेवल के करीब है आपको क्या लगता है आज इंटरडे में कैस्टर में क्या लाइब देखने को मिल पाएंगे इसको होल्ड करके चल सकते हैं उपर में 5500 कस पर एक्सपेक्टिड है कि मुझसक्त अक्टूबर वाइदा में भी देखने को मिल जाएंगे जी रूपा जी यहां से बात करें बिनॉला खल की तो देखने कि डिसंबर वाइदा आज भी 2530 पर कारवा करता हो नजर आ रहे है आदे पीसदी की तेजी के साथ रूपा जी देखने की बिनॉला खर 25 की उपर रहके ही सीमट गया यहीं पर सस्टेनबिलिटी देखने को मिल रही है कभी 20 पॉइंट उपर तो कभी 30 उपर नीचे थोड़ा बहुत होता रहता है लेकिन पच्चिस सो का जारत देखने को मिल रहा है आपको क्या लगता है यह पर एक बाइंग जो है वो फॉइ दिखाई दी थी और तभी बार्खिट में थोड़ा सा सव्चेनबिलिटी आया और पच्चिस सो के ऊपर अब बजार सश्टेन होता दिखाई दिआ है लेकिन जब तक 2507 के उपर कीромफने को देखने को मिल सकते हैं तो फिलाल के लिए इस इसे रुपजी देख रहे हैं कि मसाला पैक भी आज अच्छा गासा का अरुबा करताव नजर आ रहा है चाहे धनिया हो जीरा हो चाहे हल्दी हो तीनों ही मसाला कमुलिटी के अंदर आज एक खरीदारी देखने को मिल रही है आपको क्या लगता है क्या मसाल में खरीदारी पूरे हफते तक जारी रह सकती है देखे बिलकुल अब तेवारी सिजन है और डिमांड जो है एक उमीद है कि डिमांड पीक अप होती ही दिखाई देगी उसकी वज़ए से खरीदारी बढ़ सकती है और एक्सपोर्ट निवांड भी अब मसालों के अच्छी निकलती दिखाई दे रही है धनिये में तेजी आई है, जीरे में तेजी है, हल्दी में भी अपसाइड मुमेंटम बना है तो और टेंड काफी पॉजिटिव बनता हुआ दिखाई दे रहा है तो 15,200 तक जीरा भी उपर जाता हुआ दिखाई दे सकता है तेम अच्छी हल्दी के अंदर भी तेजी बनती भी दिखाई दे रही है और अठाटर सो तक के टार्गेट हल्दी में भी देखने को मिल सकते है जी यह से रुपा जी नजर डालें कर गवार का उंपलेक्स की और तो देखनें कि गवार को अक्टूबर वादा 9700 के उपर निकल चुका है क्या आज पॉसिबल है कि गवार के अंदर उपरी सर्कुट लगते में नजर आएं गवार के अंदर अगर अगिलेश देखें तो अभी गवार के अंदर सीड अगर की बात करें तो सीड भी जो है चप्पन सो के आसपास नीचे सपोर्ट ले सकती है और उपर में जब तक 6,000 के उपर नहीं निकलती तब तक इसमें लंबी तेजी बनती हुई दिखाई नहीं दे रही है तो अब जब तक ये नए लेवल्स को ब्रेक नहीं करता तक लंबी तेजी की तरफ नहीं है मार्किट लेकिन हाँ अभी भी डिप पर जो ट्रेडर्स हैं वो काफी खरदारी करते हुए दिखाई दिये हैं मंडियों के अंदर भी जैसे ही गिरावट आई उसके बाद पर से एक बार बाइंग इनिशेट होते हुए हमने देखी है और अभी भी यहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि वाइदा के अंदर भी जो प्राइजिस हैं वो वापी से से स्टेन होते हुए दिखाई दिये हैं तो थिलाल बाजार तेजी की तरफ यह जो भी क्रेक्शन आती है उस क्रेक्शन में खिजारी करके चलाजा सकता है अभी फिलाल बाजार तेजी की तरफ कम दिख रहा है लेकिन जो प्योहारी मांग है वो इसको सपोर्ट दे सकती है लेकिन इसका खुट का अभी बहुत जादा भी देखे जिस लिके से सोया बीन के अंदर हम यह गिरावर्ट देखी और फंडमेंटल भी काफी कमजोर हो चुके है तो इस बर सोईंगी काफी अच्छी कासी बताई जा रही है वही कुछ एक जगाओ पर फसले भी खराब बताई जा रही है पिलाल के लिए इसमें बाइंग करकी चला जाएंगे आपसे आज वह कौन सी एक्री कमुनिटी जो मुनाफय का सोदा साबीत हो सकती है मसालो के अंदर खरीदारी के सामने आ यह है जो कि आगे अभी जारी रह सकती है तो मसालों के लिए रूपजी के इनुसार खरीदारी की रहन नेती अपनाकर चलाजा सकता हूं उनमวยद साज़े की है उनको अचीव करने के लिए फिराल सिलसला बजार को में वस इतना ही लेकिन आपका इंजाये गने क्योंकि खबरुकर सिलसला लगातर यूँ ही बना रहेगा मागिराम सीवी पर